<coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 58 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहता है A and B are in partnership firm. देखो पार्टनर जो है ए और बी है, ध्यान से सुनना, इसमें मैनेजर बिकम पार्टनर का ही कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा। और थ्री इज टू टू में ये रेशियो था इनका, थ्री इज टू टू में। They decide to admit C, इन्होंने डिसाइड किया कि एक पर्सन को लेके आना है जिसका नाम सी है, देयर मैनेजर, और सी एक मैनेजर है, ये पार्टनर नहीं है। इसका मतलब अगर मैं आपको बताऊँ फर्म के बारे में, तो फर्म के अंदर, पुरानी फर्म के अंदर ऑलरेडी पुरानी फर्म है एक हमारी, जिसमें कौन-कौन पार्टनर है, ए और बी है सिर्फ, सी का नामो निशान नहीं है। सी है यहाँ पे लेकिन एज एन वर्कर। तो बताओ <clears throat> सिंपल सा क्वेश्चन पूछूँ, क्या ये मैनेजर सैलरी लेता होगा? बिल्कुल लेता होगा। क्या इसका salary P and L appropriation में जाता होगा या पी एंड एल में जाता होगा? इसका सैलरी प्रॉफिट एंड लॉस में जाता होगा। मैनेजर का कमीशन भी कहां जाता होगा? पी एंड एल में। इन दोनों की सैलरी जाएगा इसमें हमारा। <clears throat> कहता है सी को एडमिट करा हमने वन फोर्थ शेयर के लिए फर्स्ट अप्रैल 2015 में, वन फोर्थ शेयर। तो एक क्वेश्चन मैंने करा था, आज इसका भी एक बार रेशियो निकाल के बता दूँगा मैं। C while manager was receipt of salary सत्ताईस हजार and commission ten percent on net profit after charging such salary and commission. C बोलता है कि भाई मैं जब मैनेजर था तो मुझे सैलरी मिलता था और मुझे कमीशन भी मिलता था। तो कमीशन जो लेता था वो लेता था मैं नेट प्रॉफिट में से सबसे पहले मैं अपनी सैलरी माइनस करता था, फिर मैं माइनस करता था अपना कमीशन। इसका मतलब कमीशन तो पता नहीं है, यानी टेन बाय वन वन जीरो <clears throat> ये कमीशन था इसका। In the terms of partnership deed any excess amount, अब इन्हें सोचा कि चलो पार्टनर बना लेते हैं, सी को पार्टनर बनाने का इन्होंने सोचा है। कहता है in the terms of partnership deed any excess amount which C will be entitled to receive as a part, as a partner. बोला ए और बी में बोला गया जो सी है ना, पहले जो भी मिला करता था, जैसे मान लेते हैं कि पहले मिला करता था दस हजार मान लो, जब ये पार्टनर बनेगा तो इसको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बटेगा। ऐसा भी हो सकता है कि इसके हिस्से का प्रॉफिट, अब जब पार्टनर बनेगा तो ये तो मिलना बंद हो जाएगा इसको, क्योंकि वर्कर तो है नहीं, तो ऐसा भी हो सकता है इसके हिस्से का प्रॉफिट इस बारह हजार हो जाए।
ऐसा भी हो सकता है इसके हिस्से का प्रॉफिट आठ हज़ार हो, ऐसा भी हो सकता है कि दस हज़ार ही हो। अगर इसके हिस्से का पहले कितना मिलता था इसको? दस, और पार्टनर बनने के बाद भी दस मिल रहा है तो कोई समस्या नहीं है। अगर पहले दस मिलता था अब इसे दस से ज्यादा मिल जाएगा तो यहाँ पे कंडीशन लगाई गई है। कहता है in the terms of partnership deed any excess amount which C will entitled to receive, कोई भी फालतू यानी एक्स्ट्रा पैसा अगर रिसीव करता है as a partner over the amount which would have been due to him, जो उसके ऊपर ड्यू होता था, contribute to the manager, manager के रूप में जो उसे पहले पैसे मिला करता था अगर उससे ज्यादा लेता है, would have be personally borne by A out of his share profit. और <clears throat> profit for the year ended आपको दो लाख पच्चीस हजार दे दिया। इसकी जिम्मेदारी, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ए लेगा। <clears throat> तो पहले तो हमें यह पता करना पड़ेगा कि एज एन मैनेजर सी को क्या-क्या मिला करता था। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की बात करें कहीं क्वेश्चन में नहीं है, सैलरी की बात करें कहीं क्वेश्चन में नहीं है। तो अब मैं अगर यहां पे निकालूं <coughs> सबसे पहले सैलरी, इसको मिलता था भाई सैलरी, क्वेश्चन में गिवन है सत्ताईस हजार रुपए, है ना, क्वेश्चन में गिवन है सैलरी, उसको सत्ताईस हजार मिलता था। पहले हम निकाल लेते थे इसे मिलता कितना था, तभी तो कंपेयर करेंगे। प्लस कमीशन, कमीशन कैसे निकालेंगे भाई, प्रॉफिट दे रखा है आपको दो पच्चीस माइनस सत्ताईस का टेन परसेंट, तो ten by one one zero, after charge है ना कमीशन और सैलरी, तो दस बटे एक सौ दस, क्योंकि उस प्रॉफिट पे कमीशन लेता था जिसमें से माइनस है, तो दो पच्चीस माइनस सत्ताईस हजार इंटू दस डिवाइडेड बाई एक सौ दस, अठारह हजार रुपए इसे मिला करते थे कमीशन के। तो टोटल मिला के ये पैंतालीस हजार रुपए का मालिक था पहले। अब कितना मिलता है वो तो देखना पड़ेगा। अब तो ये पार्टनर है, तो नेट प्रॉफिट कितना कमाया इसने, नेट प्रॉफिट कमाया दो लाख पच्चीस हजार। अब मुझे बताओ क्या इसमें से मैनेजर का कमीशन माइनस होगा, क्या मैनेजर का सैलरी माइनस होगा? नहीं, क्योंकि अब वाले पार्टनर में ये पहले वाले में था, लेकिन एग्जामिनर बोलना चाहता है अब पार्टनर होंगे ए, बी और सी, सी भी पार्टनर ही है, और सी जब मैनेजर था तब उसको कमीशन और सैलरी देते थे, जब सी मैनेजर था तो कमीशन और सैलरी दिया करते थे। अब तो वो पार्टनर हो गया तो प्रॉफिट लेगा, कमीशन और सैलरी तो लेगा नहीं। मुद्दे की बात ये है। और क्वेश्चन ये रेज हुआ, बी ने बोला कि भाई अगर डीड के हिसाब से देखा जाए, अगर सी को जितना पहले मिला करता था उतना ही हिस्सा लेगा तब तो कोई समस्या वाली बात नहीं, अगर उससे ज्यादा मिले तो ए आप रिस्पॉन्सिबल होगे इसके।
ठीक है, अब देखते हैं भाई इनका प्रॉफिट कितना बढ़ता था ए बी और सी के हिस्से में। रेशियो निकालना पड़ेगा ना, तो let total share one, remaining after, देखो एक में से सबसे पहले सी का तो पता ही है वन फोर्थ निकाल दो, तो थ्री बाई फोर्थ। अब ये किसका बचा, दोनों का, किसका, ये है ए प्लस बी का, तो ए का शेयर आ जाएगा यहाँ। कई स्टूडेंट को ये समझ में हो सकता है ना आए तो, लेकिन मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जब हम एडमिशन ऑफ पार्टनर वाला चैप्टर करेंगे तो उसमें तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से करेंगे। अभी हमारा रेशियो निकालना मेन प्रायोरिटी नहीं है। ए का शेयर जो निकलेगा वो निकलेगा कैसे, थ्री बाई फोर इंटू में थ्री बाई फाइव, इन दोनों का रेशियो थ्री बाई फाइव, क्योंकि इसका हिस्सा थ्री बाई फाइव है, तो ये आ गया हमारा नाइन बाई ट्वेंटी। ऐसे निकाल देंगे बी का शेयर थ्री बाई फोर, उसका लेकिन टू बाई फाइव है, तो ये आ जाएगा सिक्स बाई ट्वेंटी। अब सारे रेशियो को इक्वल करो, nine by twenty is to six by twenty is to one by four. Denominator same करना तो फाइव से मल्टीप्लाई और ऊपर भी फाइव से, तो आंसर आ गया हमारा nine is to six is to five. तो <coughs> दो लाख पच्चीस हजार इंटू नाइन, तो इसके हिस्से में प्रॉफिट आ रहा है one zero one two five zero into six, इसके हिस्से में आ गया सड़सठ हजार पांच सौ। अब देखते हैं इसको कितना मिला, छप्पन हजार दो सौ पचास। समस्या यहीं पे है, दिक्कत यहीं पे है, मेजर प्रॉब्लम, क्योंकि मैंने बोला था भाई जब तुम क्या थे आप मैनेजर, तो आपको मिला करता था ओनली फोर्टी फाइव थाउजेंड। अगर इससे ज्यादा मिला आपको तो हम आपसे कुछ नहीं बोलेंगे, आप तो ज्यादा इन्वॉल्व नहीं हो, आप तो मैनेजर हो, पार्टनर बनने जा रहे हो। लेकिन ये सारे के सारे जो सजेशन दिया, ये सजेशन भाई बी ने दिया है, तो भाई, अ, ए ने दिया है, तो ए रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए। इसका मतलब अब ए कैलकुलेशन करेगा, यार मेरे जेब से मुझे कितना देना होगा। ए बोलेगा <coughs> इसके आने की वजह से हम दोनों के हिस्से पे फर्क पड़ा है, हम दोनों के हिस्से से, क्योंकि इसके हिस्से में ज्यादा गया ना, अगर इसको कम जाता, कितना कम जाता, मान लेते हैं छप्पन, दो सौ पचास में से पैंतालीस हजार मिला करता था, तो ध्यान से देखो माइनस पैंतालीस हजार, तो ग्यारह हजार दो सौ पचास। सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर सी मैनेजर ही रहता तो ग्यारह हजार दो सौ पचास मुझे सी को कम देने पड़ते। अगर सी को मैं ग्यारह हजार दो सौ पचास कम देता तो उस हिस्से पे हकदार कौन होता? सीधा सीधा ए और बी। नाउ अब हम सबसे पहले क्या करेंगे भाई, इसमें से माइनस करेंगे ग्यारह दो सौ पचास, यहाँ प्लस करेंगे और ऊपर भी प्लस करेंगे, थोड़ा मिस्टेक है वो, प्लस सड़सठ पचास प्लस पैंतालीस सौ, ठीक है। अब मैं फाइनल आंसर निकाल देता हूँ, क्योंकि मेरे माइंड में बी में से रह गया था तो इसलिए मैंने बी में से माइनस करा था। अब देखिए आप, माइनस ग्यारह दो सौ पचास प्लस सड़सठ सौ, ninety six seven hundred, seventy two hundred, fifty six two fifty, sorry thousand. तो <clears throat> आप सभी के पास असाइनमेंट है और बुक भी है, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर कि आपका प्रॉफिट क्या आ रहा है।